हेलो दोस्तों, आज हम कुछ नया ट्राई करेंगे। तो आज हम बनाएँगे दाल और गेहूँ के आटे से हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नाश्ता बनाना। तो एक कटोरी हमने चना दाल ले ली है, इसको हमने पहले से भिगो के रख दिया था। और लेंगे मूंगफली के दाने, ये तकरीबन तीन से चार चम्मच हैं। और पाँच से छः हरी मिर्च ले ली है और चार पाँच कलियाँ लहसुन की और एक चम्मच हम जीरा डाल देंगे। जीरा भी डाल दिया है और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और मिक्सी को बंद करके एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो फाइन सा पेस्ट बन चुका है, इसको चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि हमारा पेस्ट महीन पिसा है कि नहीं। तो हमारा पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं। एक बाउल लिया है, इसमें एक कटोरी गेहूं का आटा डाल देंगे। और जो आप हरी हरी पत्तियां देख रहे हैं ना, ये अजवाइन की पत्तियां हैं। इनको डालने से नाश्ते का फ्लेवर बहुत ही कमाल का आएगा। अगर आपके पास हो तो डाल लीजिएगा, अगर ना हो तो आप जो अजवाइन होती है वो ही डाल सकते हैं, अजवाइन के बीज। और इनको भी हम काट के डाल देंगे। तो अजवाइन की पत्तियां भी हमने डाल दी हैं और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर और दो चम्मच हम रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। अगर आपको रिफाइंड तेल नहीं पसंद है तो आप सरसों का तेल डाल सकते हैं। और जो हमने दाल का पेस्ट बना के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। और अब हम सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। अगर आपको पानी लगे तो लगाइएगा, अगर ना लगे तो ना लगाइएगा। तो हमको तकरीबन इसमें दो चम्मच पानी लगा है और एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो डो भी हमारा तैयार हो चुका है, आगे देखते हैं। तो डो हमने तैयार कर लिया था और इसकी हम लोइयाँ काट लेंगे छोटी-छोटी और एक लोई बढ़िया सी लोई बना लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा के इसे बेल लेंगे। आप सूखा आटा मत लगाइएगा, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा के इसको बेल लीजिएगा, बहुत ही आराम से बेल जाएगी। फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनने वाला है। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच में पैक कर सकते हैं और सुबह के सुबह की चाय के साथ इस नाश्ते को खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है, पेट भी भरेगा लेकिन आपका मन बिल्कुल भी नहीं भरेगा। आपका नाश्ता ये आप रोज़ बना के खाएंगे। अगर आपने एक बार बना लिया ना, आपके बच्चे रोज़ रोज़ इसी नाश्ते की फरमाइश करेंगे। तो रोटी भी हमारी बिल चुकी है और इसको हम काट लेंगे और जो किनारे होंगे इनको निकाल देंगे जिससे कि अच्छा सा शेप आ जाए और इसे छोटे-छोटे चौकोर टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। तो हमने चौकोर टुकड़ों में काट लिया है और एक टुकड़ा उठाएंगे और बीच से दोनों साइडों से बीच में इसको अच्छे से चिपका देंगे और इसी तरह से सारा नाश्ता हम तैयार कर लेंगे। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए सारा नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। चलते हैं गैस की ओर। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है और एक एक करके सारे नाश्ते को डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम ही रखिएगा और धीरे-धीरे इसे मीडियम आंच पर इसे पकाइएगा, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा ये नाश्ता। और जब हमारा एक तरफ से हो जाए तो इसको पलट दीजिएगा। फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। आप इवनिंग की चाय में इसको खा सकते हैं। कोई मेहमान आए तो आप इसको पाँच मिनट में बना सकते हैं, बिल्कुल समय नहीं लगता है। तो देखिए नाश्ता भी हमारा बनकर तैयार है, कितना अच्छा कलर आया है, देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। तो फ्रेंड्स, इसको सर्व करेंगे एक प्लेट में। तो देखिए कितना बढ़िया नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारा नाश्ता कैसा लगा। आपको तोड़ के भी दिखाते हैं, देखिए कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है, कितना बढ़िया लग रहा है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए। तो फ्रेंड्स, इसको ट्राई ज़रूर करिएगा और अपने परिवार को बना के ज़रूर खिलाइएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक एंजॉय करिए, ट्राई करिए और सभी दोस्तों को हमारा नमस्ते, बाय।